नमस्क्रार दोस्तों मेरा नामे राजा वस्ति और आज मैं आपसे कुछ बहुती सीरियस बात करने के लिए आया हूँ दोस्तों दो तीन चीजे हैं जो आपसे शेयर करनी है आज का ये जो वीडियो है बहुर इंपोर्टेंट है और मैं जानता हूँ कि ये फोटोशॉप के उपर नहीं है ये लाइट रूम के उपर नहीं है बट ये आपके और मेरे लाइफ के उपर जरूर है तो आज एक सीरियस टॉपिक पर बात करेंगे और आप प्लीज पूरा समझेगा और पूरा देखेगा आपको कुछ चीजे समझ में आने वाली है क्योंकि अभी चल रहे हैं लागडाउन के टाइम और लागडाउन का ये जो समय चल रहा है इसमें सबसे ज़्यादा जो प्राबलम हो रही है वो हो रही है डिस्ट्रैक्शन्स की दोस्तों डिस्ट्रैक्शन्स से मेरा मतलब यह है कि बहुत सारे फोटोग्राफर्स हैं जिन्होंने कल मुझे हैपी बर्डे का विश किया था उसके लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया और बहुत सारे लोगों ने मुझे बहुत सारे फोटोस भेज़े मैं फोटोस आपसे शेयर नहीं कर रहा हूं बट मैक्सिमम लोग इस लॉक्डाउन के डेज में कुछ ना कुछ नया ट्राई कर रहे हैं तो क्या यह नया ट्राई करना आपके लिए सही है या फिर नहीं है इसी टॉपिक पर मैं बात करने वाला हूँ, क्योंकि अगर मैं बात करूँ as an wedding photographer की, as an fashion photographer की, तो क्या हमारे लिए कुछ भी उटपटांग चीजों को shoot करना सही है, मैं किसी को हतोत साहिद नहीं कर रहा हूँ, अच्छा काम करना सभी के लिए बहुत अच्छा है, मैं यह सोचता हूँ कि अगर आप एक wedding photographer है, तो शायद आपको आपके next planning के बारे में सोचना चाहिए, क्योंकि आने वाला जो समय है, वो काफे मुश्किलात भरा हुआ होगा, क्योंकि अभी अगर मैं बात करूँ, मैं अपनी बात करता हूँ, मैं आपको बताना चाहूँगा, क्योंक का photo click कर रहे हैं, जिलनों glasses का photo click कर रहे हैं, अच्छी बात है, आप practice करें, कोई लिक्कत वाली बात नहीं है, परन्तु, अगर आपने future plan को secure नहीं किया है, कि पास अगर इस चीज के बारे में कोई discussion नहीं है, कोई fix plan नहीं है, कि मुझे आने वाले समय में मैं weddings के बद मैं अपने मन से इस topic पर वीडियो बनानों कि आने वाले समय में आपको किन किन चीजों से earning हो सकती है, या कौन कौन से चीजे जिस पर आप अच्छा काम कर सकते हैं, तो हो सकता है कि आपको लगे कि यार ये फाल्तू बाते कर रहा है, इस वीडियो के माध्यम से मैं first आपको ये पूछना चाहता हूँ कि अगर आप इस topic पर वीडियो चाहते हैं कि क्योंकि मैंने अपना planning set किया है, मैं किस तरीके से काम करूँगा, अगर आप चाहते हैं कि आप कैसे काम करें तो आप मुझे message करिएगा, या फिर यहाँ पर comment करके बताएगा, message मत करिएगा, आप comment कर मैंने से मुझे ये clear होगा कि exactly आप चाहते क्या है, क्योंकि photography सीखना बहर बहुर अची बात है, Photoshop सेखना बहुर अची बात है, वीडियो graphics सीखना बहुर अची बात है, editing सीखना बहुर अची बात है, इसमें कोई बुराई नहीं है, एन सब के ऊपर अगर आप चाहें, तो school. पर्चेस करके भी वो चीज सीख सकते हैं बड़ दोस्तों सबसे मेन मुद्दा है हम फोटोग्राफर होगा कि आगे चलके काम क्या करेंगे किसकी शादी शूट करेंगे क्या करने आले हैं तो आपको क्या लगता है मुझे आपका आपका भी सुझाओ चाहिए मुझे आपके आपके भी सलाह चाहिए कि भाई आप क्या सोच रहे हैं और हम फोटोग्राफर को मिलके क्या करना चाहिए क्योंकि मैंने कुछ प्लान किया है वो मैं आपसे जरूर शेयर करूँगा बट उसके लिए मुझे आपकी पर्मिशन चाहिए कि भाई आप जब बोलेंगे कि हाँ स आप हमें बता है तो ही मैं आपसे शेयर करूँगा अधरवाइस हो सकता है लोगों को लगे कि भाई ये क्या बात है और ये सब कैसे होने वाला है तो आगे चलके जो भी चीजे होंगी हाला कि सोचना क्या जो भी होगा देखा जाएगा ये एक बहुत फेमस सॉंग है बट जो बड़े फोटोग्राफर्स हैं मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूं क्योंकि मैं भी आपके जैसे ही हूं जो बड़े बड़े फोटोग्राफर्स हैं जिनके पास बहुत हाइफाई काम है वो एक साल भी काम नहीं करेंगे तो उनका काम चल जाना है उनके सांद कोई दिक्क प्रॉब्लम आने वाली है तो मैं चाहता हूँ कि अगर आप चाहें तो मैं इस टॉपिक पर आगे वीडियो बनाओं आपसे बात करूँ और आज की इस वीडियो में इतना ही मुझे सरी इतना ही बूलना था इसलिए मैंने ये आज का टॉपिक छेड़ा बाकी सब खेरियत है स और पूरी दुनिया जो है काफी प्रॉबलम से गुजर रही है बाट भगवान का भूर बढश शुक्र है कि हमारा जो इंडिया है अभी उस लेवल पे नहीं है और मैं भगवान से प्रात्ना करता हूं कि उस लेवल पे हाय भी ना and आप सभी स्वस्तर हैं आप सभी मस्तर ह अपने फैमिली के साथ व्यस्तर है थैंक यू सो मज